नमस्कार दोस्तों, मैं Rohan Sharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 06 August 2022 के बारे में। 6 अगस्त 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीज़ें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज यहाँ पर बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में, Angel Number के बारे में, आज के अफर्मेशन के बारे में और मैजिकल टाइम के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। 6 August 2022 शनिवार का दिन रहेगा, आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन यहाँ पर जाने वाला है। वीकेंड है और सबसे अच्छी बात यह कि यहाँ पर दिन की एनर्जी भी काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सिंग एनर्जी है, इसीलिए आप सभी को आज पूरी तरह से रिलैक्स करना चाहिए। सारी टेंशन, सारी परेशानियों को अपने आप से दूर करना चाहिए और जितना हो सके अपने आप में थोड़ा सा शांत रह करके अपनी चीज़ों को सोचना चाहिए, रिकॉल करना चाहिए कि ये हफ्ता आपका कैसा गया था और इस हफ्ते के बेस पे आपके आने वाले दिन कैसे जाने वाले हैं। तो कुछ इस तरह की स्ट्रेटजीज आपकी अगर हो तो ये दिन आपके लिए और भी ज़्यादा शांति से निकल जाएगा और बहुत ज़्यादा अच्छे से आप इस दिन का इस्तेमाल कर पाएंगे। यहाँ पर फाइनेंशियली देखा जाए तो चीज़ें बहुत अच्छी हैं इस दिन में। आप सभी को फाइनेंशियली गेन कहीं ना कहीं होता हुआ दिखेगा और आप सभी एक अच्छे लेवल पर अपने आप को बैलेंस करते हुए दिखाई देंगे। ये जो दिन रहेगा, इस दिन में आप सभी जो भी काम करेंगे उसमें एक पॉजिटिविटी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रहेगी, एक सुकून कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रहेगा। इस तरह के योग दिखाई देते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने कहा फाइनेंशियली चीज़ें काफ़ी अच्छी है, छोटे व्यापारियों के लिए बहुत अच्छा फायदा होने वाला है, किसानों के लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा शानदार यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा। और अगर आप जॉब करते हैं तो आपके लिए भी आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा और इंपॉर्टेंट होने वाला है। कोई गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है, इसके भी योग यहाँ पर अच्छे दिखाई देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो आज का जो दिन रहेगा ये पैसों के लेन देन में कहीं ना कहीं अच्छा रहेगा, रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिल जाएगा और प्रॉपर्टीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन यहाँ पर दिखाई देता है। एंड हर तरह से फाइनेंशियली बेनिफिट यहाँ पर आप कहीं ना कहीं प्लान कर सकते हैं अपने फ्यूचर के लिए, वो भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर रिलेशनशिप में देखा जाए तो रिलेशनशिप के लिए भी ये जो समय रहेगा ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। आज के दिन में रिलेशनशिप को लेकर के आप चीज़ों को अच्छा करने की कोशिश कर सकते हैं। रीबिल्ड का यहाँ पर टाइम है, कहीं ना कहीं रिलेशनशिप रीबिल्ड कर सकते हैं, री एनालिसिस कर सकते हैं और अगर कोई चीज़ें खराब है आपके रिलेशनशिप में उन चीज़ों पर बातचीत करके मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को अच्छा करने की कोशिश कर सकते हैं। आज का जो दिन है इसमें मैच्योरिटी है, इसमें पीस है, इसमें कॉन्फिडेंस है, इसमें पॉजिटिविटी है, इसमें थोड़ा सा स्पिरिचुअल का भी पार्ट है और ओवरऑल देखा जाए तो एक बहुत ही ज़्यादा शानदार दिन यहाँ पर दिखाई देता है।
सेहत की अगर बात कर ले, हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा खास दिन है यहाँ पर। रिकवरी बहुत अच्छी है, एक अच्छे लेवल पर अपने आप को कॉन्फिडेंट समझेंगे, पॉजिटिव समझेंगे, एनर्जी लेवल काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा और ये तसल्ली रहेगी कहीं ना कहीं कि अब आप ठीक हो रहे हैं, अब आपका जो पेन है वो कहीं ना कहीं जाता हुआ दिखाई देगा, सॉल्यूशंस आपको मिलते हुए दिखाई देंगे और आप डेफिनेटली अपने आप में काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस करते हुए नजर आएंगे। सो ओवरऑल देखा जाए तो ये पूरा दिन आप सभी के लिए बैलेंस्ड है और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। देश और दुनिया के लिए यहाँ पर देखा जाए तो देश और दुनिया में भी कहीं ना कहीं दिन जो है वो थोड़ा सा आराम से निकलता हुआ दिखाई देगा। सिर्फ और सिर्फ वेस्ट डायरेक्शन में कोई बड़ी हरकत यहाँ पर हो सकती है, कोई बड़ी परेशानी यहाँ पर हो सकती है, वेस्ट की तरफ से कोई न्यूज़ यहाँ पर फ्लैश हो सकती है, इसके चांसेस ज़रूर दिखाई देते हैं। उम्मीद करूंगा कि कोई नेगेटिव न्यूज़ यहाँ पर फ्लैश ना हो। यहाँ पर राशियों के लिहाज से देख लिया जाए तो राशियों में मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि और मीन राशि के लिए दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव है। अल्फाबेट्स में यहां पर देखा जाए तो अल्फाबेट्स में B, D, E, F, H, I, M, L, R, S, V आप सभी के लिए दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव यहां पर दिखाई देता है। नंबर्स में देख लिया जाए तो नंबर एक, नंबर दो, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर नौ के लिए दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है। उम्मीद करूंगा कि आप सभी को बहुत सारी खुशियां मिलेगी आज के दिन और आप सभी का दिन बहुत आराम से और सुकून से निकल जाएगा। अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि दिन शानदार जाए और आपको किसी भी तरह से कोई तकलीफ ना हो। अगर आज आपका जन्मदिन है तो ये जो आने वाला साल रहेगा ये आपके लिए थोड़ा सा मुश्किलों के साथ सक्सेस को लेकर के आप सभी के साथ चलेगा, मतलब कि स्ट्रगल रहेगा, हर्डल्स आएंगे, परेशानियां जरूर होंगी, बट अगर आप मेहनत करेंगे और अगर आप डेडिकेशन के साथ आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हुए नजर, नजर आएंगे। अगर आप शादीशुदा हैं और शादी के रिश्तों में परेशानियां आ रही हैं तो ये साल सॉल्यूशन का साल बन जाएगा। और अगर शादीशुदा नहीं है, शादी करना चाहते हैं, शादी के लायक आपकी उम्र हो चुकी है, तो डेफिनेटली इस साल शहनाई बज सकती है और आपकी शादी कहीं ना कहीं होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं। तो उम्मीद करूंगा कि आप सभी अच्छे से इस दिन को एंजॉय करेंगे, इस साल को एंजॉय करेंगे और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होते हुए नजर आएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वैदिक उपाय के बारे में। कौन सा वो वैदिक उपाय आपको करना है जिससे कि ये दिन आपका और भी ज़्यादा बेहतरीन चला जाए एंड आप सभी को कोई दिक्कत कोई परेशानी ना देखने को मिले। आज का जो दिन रहेगा इस दिन में आप सभी को दो चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना है। सबसे पहले अपनी एनर्जी जितनी स्ट्रांग रहेगी, थॉट्स जितने अच्छे रहेंगे, चीज़ें उतनी ज़्यादा पॉजिटिव होते हुए नजर आएगी। तो इसीलिए आप जो भी काम करेंगे अपने आप को पॉजिटिव एरिया में रख करके, पॉजिटिव थॉट में रख करके करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
आज के दिन अपने आसपास का एनवायरनमेंट जो है वो थोड़ा सा ब्लूइश और थोड़ा सा येलोइश या फिर पिंकिश बना के रखिएगा। मतलब कि multiple colour, specially blue, yellow और पिंक का कॉम्बिनेशन अगर आप अपने आसपास रखें तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। फॉर एन एग्जाम्पल, एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि जैसे मैं अभी ब्लू में आपको वीडियो बना रहा हूँ, मेरे सामने पिंक कलर रखा हुआ है और जहाँ पर मैं बैठा रहा हूँ बैठा हुआ हूँ वहाँ पर आसपास थोड़ा सा येलो का भी एनवायरनमेंट है। तो कुछ इस तरह के एनवायरनमेंट में अपने आप को रखिएगा तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव फील लेकर के आएगा। कहीं बाहर जाते हैं तो कुछ ब्लू अपने साथ ज़रूर रखिएगा, उससे भी आपको अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा। और आज के दिन में स्पेशली अपने घर की साफ सफाई ज़रूर कर दीजिएगा। घर में बिल्कुल भी बिखेरा ना हो, घर में बिल्कुल भी सामान अस्त व्यस्त ना हो और गंदगी बिल्कुल भी ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज के दिन अगर पॉसिबल हो पाए और अगर आप सभी के पास ब्लू कलर की बेडशीट्स हैं तो उसे ज़रूर बिछाइएगा और उस पर ज़रूर सोइएगा, उससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाएगा। एंड साथ ही साथ आज के दिन में अगर आप कोई काम करना चाहते हैं और उसमें कोई रुकावट आती है तो शाम के समय में डॉग्स को बिस्किट खिलाइए, स्ट्रीट डॉग्स को बिस्किट खिलाइए और अपने कामों को वहाँ पर रिकॉल करिए कि मेरा ये काम मुझे जल्दी से जल्दी पूरा करना है। एंड देखिएगा रिजल्ट, आपका काम जल्दी से जल्दी पूरा हो जाएगा। इसके अलावा केसर का टीका ज़रूर अपने माथे पर लगाइएगा आज के दिन, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज का जो मैजिकल टाइम रहेगा ये भी आप सभी के लिए मददगार रहेगा, बहुत अच्छे समय पे आपकी शुरुआत रहेगी। आज का मैजिकल टाइम दोपहर में रहेगा तीन बजकर पंद्रह मिनट, थ्री फिफ्टीन से लेकर के फाइव थर्टी तक के बीच का समय जो रहेगा वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा समय यहाँ पर जाता हुआ नजर आएगा। इसके बाद यहाँ पर आज का Angel Number देख लेते हैं, वैदिक नंबर वो भी शानदार जाने वाला है यहाँ पर seven seven two zero eight, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल नंबर है और इस नंबर की कैलकुलेशंस आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स लेकर के आने वाली है। ये नंबर रिकॉल करिएगा मन ही मन तीन से चार बार पूरे दिन में, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आज का जो अफर्मेशन है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर आने वाला है, क्योंकि ये जो अफर्मेशन है ये आपके लिए कहीं ना कहीं एक एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा जो कि आपको एक अच्छे लेवल पे रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। आपको आज का अफर्मेशन जो रिकॉल करना है, I feel at peace, ये आपको बोलना है कि मैं एक शांति महसूस करता हूं। I feel happiness around me, ये आपको बोलना है। और I love being alive, ये आपको बोलना है। तो यहां पर आपको क्या बोलना है, I feel at peace, I feel happiness around me and I love being alive, ये आपको बोलना है और अपने आप को महसूस कराना है कि आप कितना खुश हैं आज, आप कितना सुकून के साथ हैं आज और आप कितना अच्छा फील कर रहे हैं आज, ये आपको बोलना है। उम्मीद करूंगा कि ये जो अफर्मेशन है ये भी आपके लिए बहुत सारी चीज़ें ओपन करने वाला है, बहुत सारा सुकून देने वाला है। आपकी इनर वॉइस, इनर पावर आज काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस करेगी। उम्मीद करूंगा वीडियो अच्छा लगेगा और साथ ही साथ आपका दिन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाएगा।
वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।